देख रहे हैं क्या इसे आप? आपको कुछ महसूस हो रहा है, है क्या ये? मित्रों, ये गरीबी है। ऐसी गरीबी जो इंसान अपने भाग्य में लेकर के आता है, जो इंसान चाह करके भी इससे बाहर नहीं आ पाता, वो सोच नहीं पाता कि आखिर ऐसा भोग जीवन में आया क्यों है। बहुत पहले आपको याद होगा, अरे मैंने अपना परिचय दिया कि नहीं? नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं आप ज्योतिष जरा हटके। आपको पता है पितृपक्ष चल रहा है और पितृपक्ष की बहुत सारी जानकारियां हम आप तक पहुंचा रहे हैं। इसी बीच पितृपक्ष में कुछ बड़ा आयोजन भी हम कर रहे हैं, उसके बारे में भी हम जानकारी देंगे कार्यक्रम के अंत में आपको। अभी आज हम जो विषय लेकर के आए हैं वो विषय धन की जरूरतों पर है। आप पैसे से बहुत सारे सुविधाओं का उपभोग करते हैं और सुविधाएं सुख का पर्याय होती हैं। ध्यान से समझिएगा, अध्यात्म लेकर अभी मत घुसिएगा। अध्यात्म से आपके शरीर पर कपड़ा नहीं आएगा, अध्यात्म से सिर्फ शांति मिलती है। अध्यात्म लेके ना आइएगा कि असली सुख तो उसमें है, नहीं, पहला सुख धन में है। कैसे? धन से जो सुविधाएं मिलती हैं उन सुविधाओं से हमको मानसिक और शारीरिक शांति और तृप्ति मिलती है। शांति किस संदर्भ में? कि हां हम ठीक हैं, हमारे पास इतना धन है कि अगर हमको अचानक से कुछ हैबी दैबी पड़े तो हम किसी के सामने हाथ पसारने ना जाएं। ये शांति है। अशांति क्या है? अभी हमारा बच्चा बीमार पड़ जाए और हम अस्पताल के लिए पैसा हमारे पास नहीं है, हम एम्बुलेंस कैसे बुलाएंगे, हम कैब कैसे करेंगे, ये अशांति है। अगले महीने फीस कहां से लाना है, बच्चे को फीस कहां से लाना है, अशांति है। आप ऐसे किसी महिला को बुलाइए, ऐसी किसी महिला को बुलाइए जिसके पास इस महीने बच्चे की फीस जमा करने की क्षमता नहीं है और उसको अध्यात्म का ज्ञान पेलिए, समझ में आ जाएगा। यही मैं आपको बताने की कोशिश किया हूं कि जब हमारा भोग और बहुत बड़ा दुख आने वाला होता है तो इंसान धनहीन हो जाता है। इस धनहीनता की वजह से ही उसके पास पैसे ही नहीं रहते।
इस धनहीनता की वजह से वो अशांत रहता है और एक बहुत गहरी निगेटिव एनर्जी के चंगुल में फंस जाता है। ये निगेटिव एनर्जी क्यों आपके साथ जुड़ गई? इस निगेटिव एनर्जी की वजह से आप इतने विचलित क्यों हो गए? आप ही क्यों? आपके बाकी भाई तो बड़े अच्छे से खा पी रहे हैं, हंस रहे हैं, उनके बच्चों को तो कोई दिक्कत नहीं, उनके पास तीन गाड़ी भी आ गई, एक दो घर भी आपके भाई के पास हो गया है। वही माता पिता, वही आपके लिए परवरिश, वही माहौल, वही विद्यालय, फिर वो इतना आगे कैसे बढ़ गया? What is this? मुकद्दर। भाग्यम सर्वत्र फलति। जो लोग कर्म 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 कहते हैं, मैं हर कर्म करने को तैयार हूं, मुझे आप सौ दो सौ करोड़ के आदमी बना दीजिए। अच्छा चलिए वो छोड़िए, लाल किले से झंडा फहरवा दीजिए, हैं? हमारे कर्म करने को तैयार है। नहीं, ऐसा नहीं है। भाग्यम सर्वत्र फलति, भाग्य हर जगह फलता है। वो भाग्य क्या है? वो भाग्य हमारा प्रारब्ध होता है। इन बिटवीन, अब आप कहेंगे अगर किसी के भाग्य में जीवन में अभाव में ही मरना है तो प्रयास किस लिए करना? वेरी गुड क्वेश्चन, बिल्कुल ठीक बोला आपने। मैं इस बात को अप्रिसिएट करता हूं, मैं इस बात को तस्दीक करता हूं कि वाकई अगर भाग्य में है तो प्रयास क्यों करना। मैं बताता हूं, इसका उत्तर भी मेरे पास है। कभी-कभी गोचर में जो प्लैनेट्स चलते हैं वो प्लैनेट्स इतने परिवर्तनशील होते हैं कि उन प्लैनेट्स के कुछ सकारात्मक प्रभाव के कारण आपकी कुंडली का दरिद्र योग, गरीब योग, कोई भी बुरा योग कह लीजिए, भंग हो सकता है। वो अवसर कब मिलता है? जब हम जैसा आपको कोई झकझोरता है कि चलो उठो, क्या पता मेरा भाग्य, मेरा अंश आपको मिल जाए। क्यों नहीं मिल सकता है? कैसे नहीं मिल सकता है? मैंने आपको सौ रुपया दिया तो आपके पास आया ना सौ रुपया, डिट्टो यही है, ऐसे ही होता है। उसी तरह हमारा पुण्य भी तो अर्जित है, उस पुण्य को हम बढ़ा सकते हैं, वो अंश हम पैदा कर सकते हैं, उस अंश को हम लोग जी सकते हैं।
वो प्रभाव, वो सकारात्मक ऊर्जा ऐसे मुहूर्तों पर प्रस्फुटित होती है। जैसे ये सारी चीजें हमारे जीवन में हमारे पितरों के अंश रूप में आती हैं। अंश रूप में कैसे आती हैं? अब जैसे कोई बच्चा पैदा हुआ तो उसके पापा के पास बहुत महंगी सी एक कार हो, और एक जीव पैदा हुआ जहां पर बच्चे के पास टूटही साइकिल नहीं है। What is this? This is destiny. What is this? This is destiny. यही भाग्य है। क्या वो साइकिल वाला बच्चा on the spot within few seconds उस करोड़ों की गाड़ी का मालिक बन सकता है? शायद प्रैक्टिकली हम कहेंगे कि नहीं। Destiny wise yes may be, तभी तो कहा गया है संस्कृत में, त्रियाचरित्रम पुरुषस्य भाग्यम देवो न जानाति कुतो मनुष्य है। एक पुरुष का भाग्य और स्त्री का चरित्र ईश्वर भी नहीं जान सकता, तो हम मनुष्यों की क्या बिसात है। अभी रिसेंट सनसनी आप देख ही रहे हैं, एक जो रानू मंडल का केस जिसमें हमने एक वीडियो भी डाला था। ओवरऑल मित्रों, बस एक ही बात मैं कहने के लिए यहां पर आया हूं कि जितना कुछ हमें मिलता है उसमें 80% योगदान हमारे पितरों का होता है, हमारे पूर्वजों का होता है, जिसे हम कुंडली में सूर्य आदि ग्रहों की मजबूती से समझ जाते हैं और पकड़ लेते हैं। यही एक बहुत बड़ा कारण बनता है, क्योंकि सूर्य आत्मा है। अब आप पैदा हो गए किसी खरबोपति के यहां और विकलांग हैं आप, भोग, आपकी विकलांगता मतलब आपका भोग, आप नहीं उसका रसास्वादन कर पा रहे हैं, आपको सुनाई नहीं देता, आपकी जिह्वा नहीं है, आपका अंग नहीं है, खाना नहीं खा सकते, मुंह नहीं खुलता है। What is this? भोग। भाग्य की एक परिभाषा हमने बताया है ना, वो बहुत सटीक बैठती है। जो अपने हाथ में नहीं वही भाग्य है। अपने हाथ में कुछ औरों के भाग्य से कुछ सकारात्मकता हो सकती है, हम उसको पुश कर सकते हैं, उसको धक्का दे सकते हैं औरों के भाग्य से, आपके भाग्य में नहीं है। मेरे भाग्य से, मेरे साथ जो 15-20 लोगों का टीम होने रहने वाली है उनके भाग्य से, सबका अंश है ना जुड़ा हुआ आपके साथ। किस वजह से आपके पाप कर्म कट जाएं और आप भाग्य से एकदम से चमक जाएं, कोई जानता है?
जो क्रियाएं हम करेंगे, जो हम अनुष्ठान करेंगे, यज्ञ करेंगे प्रकृति की शक्तियों को जागृत करने के लिए, वो अलग है। ये तो बहुत प्रैक्टिकल बात बता दिया कि हमने आपका पुण्य, आपके पाप छीना, आपको पुण्य दिया, आपको मिला। मित्रों, इस बार श्राद्ध की जो ये बेला है, ये पितरों के हृदय में बस जाने की बेला है। पितरों के हृदय में जो कुछ चीजें हमारे लिए नकारात्मकता छुपी हुई है, उसको पूरी तरह से खत्म करने की बेला है। आप किसी भी वजह से, आप लोग कहते हैं ना कि पैसे नहीं है, पैसे नहीं है, पैसे नहीं है। एक बात बताऊं, अभी आप भोग नहीं रहे हैं। बैठे बिठाए रीढ़ की हड्डी टूट गई, आओ जी, आ जाएगा, सब हो जाएगा। अगर भाग्य में शेष आयु है तो डॉक्टर अच्छा मिलेगा, ऑपरेशन होगा, 10-20 लाख का इंतजाम भी हो जाएगा। बट ऐसी स्थिति ना आए, पितरों का प्रकोप, पितरों का श्राप ना मिले, इसके लिए आपके पास धनाभाव आ जाता है। आप समझ ही नहीं पाते हैं और आपका भोग आगे आगे चलता है। एक प्रण लें पितरों के निमित्त, आइए, आनंद आएगा। यह एक अपील भी आपके सुख के लिए है। दो राय नहीं कि धन लगेगा, लेकिन सही जगह लगेगा, यह इसकी एक गारंटी है। इसकी हम गारंटी दे रहे हैं कि आपका जो ये लागत है ये सही जगह जा रहा है, इसका आपको कई हजार गुना मिलना ही है। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, गया जी पिंडदान के नाम से। किसी भी तरह के दरिद्र योग, गरीब योग जो भी है, जिस भी कारण से पितरों का प्रकोप है, पितृश्राप है, पितृ ऋण है, सूर्य की कमजोरी है, सूर्य का बुध के साथ, शुक्र के साथ कन्या राशि में या तुला राशि में रहना है, या सूर्य राहु के साथ, चंद्र राहु के साथ रहना है, इन समस्त दोषों का निवारण एक साथ इसी बार। फिर पता नहीं हम मौका रहेगा, करवाएंगे कि नहीं करवाएंगे, मुझे नहीं पता है। इस अवसर का लाभ ले लीजिए, आपके पास मात्र 2 दिन है। जल्दी से आप व्हाट्सएप या कॉल करें, नंबर्स आपके सामने सारे हैं। 93546 वाले नंबर पे व्हाट्सएप नहीं है, उस पर सिर्फ कॉल किया जा सकता है, बाकी सारे नंबर पे व्हाट्सएप है। 22 से 28 पितरों के नाम हमारे साथ। Thank you so much, नमस्कार, श्री राधे।